सुनातन अमर आत्मा परमात्मा रुपले अनन्द मात्रमा सबई सधाई रई रणलाई आत्मा ग्यान को दैनिक परवचन कारेक्रम अखंडा सुखा अद्वैत प्रदित बलराम जिसी स्वरस्वतिको सात्मा हर एक दिन दिवसो एक पैंतालिस वजे देखी सवेलाई प्रेमले अविवादन गुरु सब्द अमरो संसायर में सवेले जादे आधर पुरुवक बनिने जादा पर्यवगो ने सब्दो गुरु बनने अब गुरु को बिशे में संसायर को प्रकांड ग्यानी अबदूत ले असरी असलाई बताउनु भाको चा तेस तर्फा आगी अले बढन गारनी पर्यत्न गर्चों। अबदूत गीतायको दोसरो अध्यायको पईलो रो दोसरो संस्कृत स्लोक में गुरु को बारे बताईयेको छो गुरु बालक बायवपनी यहला गरना उताई ना, अथो कम आस्था गरना उताई ना, गुरु गिरहस्त बायवपनी, अथो शेवक बायवपनी, गुरु बिशे भोग रहित भायताई पानी, अथो बिशे भोग मां रही रहे को भायताई पानी, गुरु बाई आदर गरनु पर भनी गना, एरा को उधारण दिन उन्चागी, जस्तो एरा फोरो ठाम्मा रहे तापनी, आद मिले तेलाई लिये रा, तेलाई दोई पखाले राक्छाँ, किने की तियो आफे मां सथे शुद्ध छा, तेस्ते रुपले गुरु लाई लिनु परने उन्चा बने रा बन्ने कोच, और इसको साथाई कि बन्ना उन्चा बने दीटा स्लोक में, गुरु कम पड़े को भायता पनी, अथवा काभ्य न जानेता पनी, छंद पुर्वक न भने पनी, गुरु लाई आदर गर्नु ने परने होंचा, बनिकाना यह रत्न को उधायरण दिनु उन्चा, यस्तो हीलो में रत्न छा बने, आमिले यहलो न भनिकाना रत्न लाई, आमिले टपक कर तेले आमिले ली आल्चा, तेले टिपी आल्चा, रत्य लाई धोई पकाली गारे रा, किना मने ते आफे मात शंदे शुद्ध छा, तिसरी नहीं, गुरुलाई आधर गर्णु पर्नी होंच, भने र, फेर अगाडी की बनना होंच, भने, इस्तो डोगा, श्रिंगारी एक डोगा, अथो श्रिंगार नभा एक डोगा, दुबै डोगा ले नहीं, समुंद्र पार तार न सकनी होंच, तिस्ते गरी, गुरु धेराई पड़ेको नभायता पनी, उहाले आधर गर्णु ने पर्ने होंच, किनकी गुरु होंच, गुरु को अर्था हो, श्रेम प्रकास रूपले रही रहेको, जसले अंधकार रो सथा नाश होंच, अंधकार लाई नाश गरेरा, उजयालो सदा दीराने, जो उहाले गुरु बनेंच, इस्तो जो सभाव हो, त्यो स्वेम प्रकास रूपले लेरा मात्रे होंच, स्वेम प्रकास बनेंगो, आपनी प्रकास ले संधे प्रकास इत एक अदूतिय रूपले रहेको, इस्तो जो स्वेम प्रकास बस्तू हो, त्यो अमर बस्तू हो, सदा परिपून रूपले रहेको बस्तू हो, जहां किवल आनंदे आनंद छो, जो संधे परिपून रूपले रहे रहेको हो, इस्तो जो स्वेम प्रकास रूपले रहे रहेको होना ले, वित्रवाट इस्तो सदा प्रकास इत अपने प्रकास ले प्रकास इत बाहेराने, सदा सच्चित सुखरुपले रहे रहनु ने इस्तो जो गुरु बाहिरी रुपमा जस्तो सुके देखेता पनी आमीले बाहिरी रुपमा जस्तो गुरु को महत्तो लाई बुजेर आमीले गुरु लाई आदर सम्मान सधाई गरी रहनु बाटर ने ठुलो कल्याण होंच और धेरे लाब उठाउन सकिन चाउप तिसकारणले गुरु लाई धला बुद्धी, शानु अथा आफु बराबर अश्तो कहीली पनी नठानु बन्यकु ज़ु लाई जईली पनी आफु बन्या माती आफुले आदर गई रहनु पर चाउब इस बाट नहीं थुलू लाब हुँँचा, उन्याले गुरु जस्तु मुर्ख देखेता पनी, गुरु ले उपदेश न दियता पनी, गुरु लाई संधे आधर गर्नु पर्चा, गुरु ले आपनो समय माँ जो बन्नु पर्चा ते तो बन्नी आलना हुँचा, और बाहरी स्वभाब माँ मुर्ख जस्तु देखेता पनी, जस्तु बाहरी दिश्टांत माँ दुरुवाशा बन्ने गुरु उन्नु थे ज्यादे रिशा, उन्हाले गुरु को जे जस्तो पनी, गुरु लाई आदर गर्नु नहीं पर्ने हुँचा, और गुरु बाट धेरे लाबली न सकी नहीं हुँचा, तेस कारणले गुरु लाई गुरु भय को कारणले, हेला नगर्नु उत्तम हुँचा बनेर, यो अब्धुत कीता को दुसरो अध्यायको एक्रदी स्लुक मैं एशरी बताऊनु बावकुचा, तेसेले यो ठुलु कुरा पावनको लागी, अमिले गुरु को स्वरण पर्ने हुपर्चा, गुरु लाई, अमिले मनने पर्चा, किनवने, वहाले यो शमुंदर रुपी सनिशार बाट तार्नु नहीं पर्चा, शक्ने छेमता गुरु में हुँँचा, किनि कि यो सनिशार रुपी अंधकार बाट उत्तिरिन भई सकेको उन्हुँचा, तेस कारणले गुरु को स्वरण बाट नहीं, और गुरु बाहरी रुप बाट जस्तो देख्येता पनी, गुरु लाई आदर गर्नु बाट नहीं, ठुलु कुरा पाउनों सकेंचा, बने रुप जोड दिये हुचा, अब जही संदर मां आमी ले, यो माता पिता लाई पनी मान नुपर चा, बनने लाई पनी आमी जोडू, हरेक छरा छरी, आमी आयेक हुँचा, बाव आमा बाटे आयेक हुँचा, तेस कारणले, सरीरको द्रिष्ठी कूणले पनी हामी ङर को मुल, माता पिता नहीं हुणुचा, बॉईदिक सास्त्र मा माता पिता को महत्व भारे, कसरी बताई आचँ बन्या, अन्य सास्त्र में, जती पनी देवी देवताहरू उन्हाँ उन्हाँ थे थिसकोटी जो देवताहरू उन्हाँ जहाँ छरा छरीको लागी बाउया आमामाई रही राखनु भयका उन्हाँ छ देbी देवता अरुललाई खुशी पारनु अपने माता पितालाईने खुशी पारनु पर्थ माता पितालाई खुशीमें राखन Iciकियोū *** सबय कोस्तिक विया कुल्यान निष्चित्रिप्ण उन उना माता पिता 1 प measurement को क्षिस्तिक अपनो उज्यल भविष्य को लागी अपनो रामरो को लागी माता पिता लाई अतेंता आदर्शाधाई गडि रहनु पर्ने हुँँचा पिता माताको जस्तो आसे छण ओहर को जस्तो एक्ष्या छा था आरू आरू चाहानु हुँचा त्यो भूजेर छराचरे अरूले आमाले न भनी का न पनी गर्णू बाटा उहारो ज्यादे परशन्ना हुनाँच। तरह उहार ले भने मात्रे गर्णे न तरह न गर्णे। अथो उहार ले जती भने पने गर्दे न गर्णे। इस्तो चायने उन्नु हुदैना इस्तो गर्यो बने छराच्वरी गो भविश्य अंदकार हुन्छ। कि नेकी आशिरवाद पाउना आमी सकते नम। तिसकारण दे भविश्य उज्याल को लागी छराच्वरी अरले माता पितालाई गुरु जस्ताई आधर गर्णु पर्णे हुन्छ। और ज्यादे आधर गर्णु पर्णे हुन्छ। बने रहे जोड दीएकुछ। तिसे गरी धर्म सम्मन्न मा पनी आपनो धर्म जसको आपनो धर्म छ तिव आपनो धर्म मा ने रही रहे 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 नहीं। आपको सर्व कल्याण उंच बने र बन्यकुछ। आपनो धर्म लाई शानो अत्वा येला बुद्धि गरे र अरुको धर्म लाई ठुलो सम्मान गर्णु बाड़ा। एद्धे पी ततकाल मा तियो छण मा आपनो लाई शुख को अनुभव जस्तो होला। वास्तम मा कल्याण चाएने भुद्धि न वने र बन्यकुछ। जस्तो द्रिश्नान्तमा आपनो आमा यती बुडी आनि यती कपाल फुलियको भायपनी यती ननामरी भायपनी और अरुग आमा यती शुके रामरी अट्टा कटा भायता पनी छरा छोरी को लागी। आपनो धर्मा ने श्रेष्ट उन्च। आपनो धर्मा लेने आपनो कल्याण उन्चक्च। तेसे ले आपनो जस्तो धर्मा में छा तेसे मा रहे रहनों बाटाने सबी बंदा ठुलो कल्याण होंच बने रहे शरी पनी बताईए को छा। तेस कारणले आपनो परगति को लागी गुरु को ज्यादे सम्मान करने। अब पिता को छराचरी ले ज्यादे सम्मान करने। आपनो धर्मा लाई तेसमा गुने गुने गुन देखे रहे आपनो ज्यादे लाब होंच बने रहे तेसमा आस्तागरी राखने। इस बाटाने आमी सबाईगो पविश्य धेरे रामर होंच बनीकना। आज को पर्शंगा यो अब मांगी भोली होने चा तब सम्मालाई जय पस्कते नात।